दोस्तों, अगर आप भी धोनी और सूर्यकुमार यादव को शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत के कोच बनते ही धोनी ने बिखेरा अपना जादू। धोनी की शरण में आते ही गरजा है सूर्यकुमार यादव का बल्ला। चौके छक्कों की झड़ी लगाते हुए जड़ दिया इतिहास का सबसे तेज शतक, तो पूरी दुनिया ने ठोका सलाम। तो आखिर कैसे रातों रात महेंद्र सिंह धोनी बने भारतीय टीम के नए कोच और उनके सम्मान में कैसे सूर्यकुमार यादव ने वेस्टइंडीज की धज्जियां उड़ा दी, कितने चौके छक्के बरसाए उन्होंने अपनी खौफनाक बल्लेबाजी के दौरान। उनकी ऐतिहासिक तूफानी शतकीय पारी का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है सूर्यकुमार यादव और महेंद्र सिंह धोनी में कौन सबसे शानदार फिनिशर है? हमें अपने जवाब comment में जरूर बताइए। दोस्तों, टीम इंडिया को एक महीने के भीतर वेस्टइंडीज के खिलाफ दो टेस्ट मैचों के साथ साथ तीन वनडे और पांच टी ट्वेंटी मैचों की बेहद रोमांचक सीरीज खेलनी है, जहां वनडे और टेस्ट के लिए टीम इंडिया का ऐलान भी हो चुका है। तो वहीं अब खबरों की माने तो एम एस धोनी भारतीय क्रिकेट टीम को वेस्टइंडीज दौरे में बतौर कोच ज्वाइन करने वाले हैं। इसे सुनने के बाद तो जहां एक सौ चालीस करोड़ भारतीय काफी खुश थे, तो वहीं सभी भारतीय खिलाड़ियों की खुशी का ठिकाना नहीं था और धोनी ने अपनी पदवी संभालते ही अपना जादू बिखेरना शुरू भी कर दिया है। बता दें, जहां फैंस में एक तरफ इस बात की खुशी थी तो वहीं दूसरी तरफ किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि दुनिया के नंबर वन टी ट्वेंटी बल्लेबाज Surya वेस्टइंडीज के खिलाफ इस कदर तबाही मचा देंगे। जी हां दोस्तों, एक बार फिर चमका भारत का Surya और अपने तेज से उन्होंने पूरे क्रिकेट जगत की आंखें चौंधिया दी। जैसे ही Surya ने बल्लेबाजी करने का मौका मिला, इस खिलाड़ी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। पहली ही गेंद पर उन्होंने अल्जारी जोसेफ की बाउंसर पर मिड विकेट के ऊपर से तूफानी छक्का बटोर कर अपना खाता खोला था। लेकिन ये तो केवल तूफान के पहले की शांति थी, उसके बाद तो तबाही का मंतर इस कदर आया कि वेस्टइंडीज की रूह कांप उठी। इस खिलाड़ी ने एक के बाद एक सीधा चौके छक्कों की झड़ी लगानी शुरू कर दी। जेसन होल्डर की जमकर पिटाई करते हुए उनकी लगातार तीन गेंदों पर दो खौफनाक छक्के और एक चौका जड़कर इस खिलाड़ी ने केवल उन्नीस गेंदों पर अपना तूफानी अर्धशतक पूरा कर लिया था, जिसमें उन्होंने पांच खौफनाक छक्के लगाए थे। इसे देखने के बाद से ही कप्तान निकोलस पूरन से लेकर कैरिबियाई खेमे के पसीने छूटने लगे थे, तो वहीं अपनी आंखों पर भरोसा नहीं कर पा रहे थे। वहीं पूरे स्टेडियम में केवल Surya Surya के नारे ही सुनाई दे रहे थे। इस खिलाड़ी को रोक पाना यहां से भी उनके गेंदबाजों के बस की बात नहीं थी। जेसन होल्डर, अल्जारी जोसेफ लेकर कीमो पॉल, हर एक गेंदबाज को रिमांड पर लेते हुए Surya ने मैदान पर कहर बरपा दिया था। अपना तीन सौ साठ अंदाज दिखाते हुए वो मैदान के हर एक कोने में बाउंड्री पर बाउंड्री लगाते जा रहे थे। वहीं भारतीय खेमे में तो जश्न का माहौल था। रोहित धोनी से लेकर हर तरफ केवल खुशियां थी। इसी दौरान उन्होंने अल्जारी जोसेफ की यॉर्कर पर अपने घुटने टेक कर विकेट के पीछे इतने खूबसूरत छक्के लगाए कि गेंदबाज की तो आंखें ही फटी की फटी रह गई। कोई भी उनकी इस अद्भुत छक्के पर भरोसा नहीं कर पा रहा था। पूरा स्टेडियम खुशी से झूम रहा था क्योंकि सूर्य कुमार यादव केवल बत्तीस गेंदों पर अंठानवे के आंकड़े तक पहुंच चुके थे। अब उन्हें अपना शतक पूरा करने के लिए केवल एक बड़े हिट की दरकार थी। पूरा स्टेडियम अपने पैरों पर खड़ा हो गया था। सभी उनके शतक का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और इस खिलाड़ी ने भी अपने फैंस को निराश नहीं किया। गेंदबाजी करने आए अकील हुसैन के सिर के ऊपर से खौफनाक छक्का बटोर कर Surya ने अपना शतक पूरा कर एक नया इतिहास लिख दिया था। लेकिन इसके बाद भी उन्हें कहां चैन आता। जहां वेस्टइंडीज सोच रही थी कि शतक बनाने के बाद वो रुक जाएंगे, पर Surya को ये मंजूर नहीं था। देखते ही देखते इस खिलाड़ी ने एक सौ पचास रनों का आंकड़ा पार कर लिया तो अंत तक नाबाद रहते हुए उन्होंने एक सौ अंठानवे रनों की आतिशी पारी खेली, जिसने पूरे क्रिकेट जगत को हिला के रख दिया। हालांकि वो टी ट्वेंटी क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने से चूक गए थे, लेकिन अपनी खौफनाक पारी के दौरान उन्होंने बीस छक्के तो वहीं पंद्रह खतरनाक चौके बरसाए थे, जो अपने आप में ही विश्व रिकॉर्ड है। यानी कि अकेले ही ये खिलाड़ी वेस्टइंडीज के लिए यमराज बन गया था। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, सूर्य कुमार यादव को टेस्ट मैच के साथ वनडे की प्लेइंग इलेवन में भी मौका दिया जाना चाहिए या नहीं? comment में जरूर बताइए। और